गुड इवनिंग एवरीवन और कल आप लोगों का एचपी सेक्रेटरीट का एग्जामिनेशन है। तो आज के इस वीडियो में हम ये एक छोटा सा एक स्ट्रेटेजी देख लेंगे, क्योंकि अब तो देखो पढ़ने का तो टाइम है नहीं, है ना? तो आपने बस रिलैक्स करना है। जो आपने पढ़ लिया है, अब वही आपके दिमाग में रहेगा। नया कुछ रिवाइज करके, नया कुछ पढ़ के, अब नया रीस्टोर नहीं होगा। एक काम आपने करना है, अब आप आज की शाम अपने आप को ब्लैंक रखना है। कल सुबह उठ के ऐसा नहीं करना कि कई बच्चे जो है पाँच बजे, चार बजे उठ के लास्ट मोमेंट में चलो एक बार एचपी जी के देख लेते हैं, राजे याद कर लेते हैं, भूल जाते हैं। करंट अफेयर को एक बार देख लेते हैं, पॉलिटी के एक बार आर्टिकल गो थ्रू कर लेते हैं, कोई फ़ायदा नहीं है। कुछ नहीं करना। अब जो पढ़ लिया है वो पढ़ लिया है। अब हमें है कि जो पढ़ लिया है वो रिप्रोड्यूस अगर पेपर में अच्छे से कर लें, उतना ही बहुत होता है, राइट? तो अगर आपका ब्रेन वहाँ पे काम है, सरीन है, शांत है, तो आपकी ऑलमोस्ट प्रोडक्टिविटी अच्छी हो जाती है। और उससे क्या होगा कि जो कई बार कैसी गड़बड़, अगर आप वहाँ पैनिक में है, जल्दबाजी में है, बहुत अच्छे से नहीं सोए हैं, स्ट्रेस्ड में है, तो जो आते हुए सवाल भी गलत होते हैं, वही सिली मिस्टेक है जो आपको पेपर में मरवाती हैं। तो अब एक साल, डेढ़ साल, दो साल आपने तैयारी करी है, अच्छे से पढ़ा हुआ है, तो निश्चिंत होके जाइए कि आपने पढ़ लिया है, अब आप इससे ज्यादा कुछ नहीं कर सकते इस लास्ट मोमेंट पे। हाँ, ये जान लेते हैं कि पेपर को अटेम्प्ट कैसे करना है। अब हमें एचपी सेक्रेटरीट में पता है कि 200 सवाल आने हैं, टाइम है दो घंटे का, 120 मिनट का सवाल है। तो इसके अंदर पेपर को टाइम से पूरा करना भी बहुत बड़ा टास्क है कि एज टू एज चलेगा, क्योंकि इसमें थोड़ा सा मैथ्स भी आएगा, थोड़ा रीजनिंग भी आएगा, है ना। तो ऐसे क्वेश्चंस में जनरली टाइम लग जाता है। तो आपने अपना टाइम टेबल बना लिया, अपना एक प्लान ऑफ एक्शन बना ला है कि एक घंटे में 100 क्वेश्चंस होने ही चाहिए मिनिमम साइड पे, राइट। तो इस तरह से अपना प्लान ऑफ एक्शन होना चाहिए कि आपने टाइम इंड्यूस्ड, क्योंकि पेपर छूटेगा तो बात गड़बड़ हो जाएगी। दूसरी बात है कि अभी हमें पता नहीं नेगेटिव को लेके कि कभी नेगेटिव इसमें हो रही है, कभी नेगेटिव मार्किंग नहीं हो रही है। तो कल एग्जामिनेशन के समय में ही आप लोगों को पता चलेगा कि नेगेटिव मार्किंग है या नहीं है। तो इस चीज के लिए आप निश्चिंत, इस चीज को आपने वहीं पे जाके आइडेंटिफाई करना है। दूसरी बात है, cut off will be very high, क्योंकि लास्ट टाइम जो है पिचासी नंबर का पेपर था, 170 क्वेश्चन थे, तब भी कट ऑफ जो है आपकी 60 प्लस रही थी। टफ होता है इतना, इतना जो है अच्छा मार्क्स आना, तो 70% के अराउंड कट ऑफ है। इस साल जो हमारा अंदेशा है, पेपर के लेवल पे भी डिपेंड करता है कितनी कट ऑफ है। जनरली पेपर का लेवल ड्रास्टिक चेंज नहीं होता कि बहुत आसान पेपर आ रहा है और एकदम से ऐसा पेपर आएगा कि एचएस और आईएएस लेवल का होगा, ऐसा नहीं होता। थोड़ा बहुत मॉड्यूलेशन होती है, थोड़ा सा लेवल इंक्रीज होता है, लेकिन with the passage of time हम ये मानते हैं कि बच्चा भी बढ़ गया है और बच्चे का स्तर भी बढ़ गया है पढ़ाई का, तो वो कहीं ना कहीं बैलेंस आउट होता है। Even if the paper is difficult, still cut off will be more than 70%। तो मेरा जो अंदेशा है, कैसा भी पेपर आ जाए, कल जैसे आधे नंबर का एक क्वेश्चन है, 200 मार्क्स, 200 क्वेश्चन है, 100 मार्क्स का पेपर है, मेरा अंदाजा है 75 से ऊपर ही कट ऑफ जाएगी, राइट। तो 75 के आसपास, 75 से ऊपर ऐसा नहीं कि 80 प्लस, 75 प्लस माइनस 2 या 3, इस रेंज में कट ऑफ रहने वाली है। तो अब आपकी जो स्ट्रेटेजी होनी चाहिए वो इसी के अनुसार होनी चाहिए कि how to cross this mark. तो मींस पहली बात, आपका पेपर आसान आता है, पेपर बहुत कठिन नहीं आता, कुछ क्वेश्चंस कठिन होते हैं। एक मैं स्ट्रेटेजी अभी एक सेशन मैंने आप लोगों के लिए लिया था एचएस के लिए भी, एक स्ट्रेटेजी का आप हमेशा याद रखो कि इसमें आपने पेपर में Secretariat में मैक्सिमम क्वेश्चन आसान आते हैं। जो आप फंसोगे, जो इंग्लिश मीडियम वाले हैं वो हिंदी में फंसेंगे, जो हिंदी मीडियम वाले हैं वो इंग्लिश वाले क्वेश्चन जो कंपलसरी क्वेश्चन है उनमें फंसेंगे। कुछ जगह आप मैथ्स और रीजनिंग में फंसेंगे। तो आप ये मान के चलो कि 10 से 15 क्वेश्चन आपके गलत हो सकते हैं वहां पे, 10 से 15 क्वेश्चन, राइट, सॉरी 10 से 15 क्वेश्चन आपको बिल्कुल नहीं आते होंगे। उन क्वेश्चन पे चांस मत लेना। अगर नेगेटिव मार्किंग है, अगर नेगेटिव है नहीं है तो चांस ले लो, अगर नेगेटिव है तो ऐसे क्वेश्चंस पे बिल्कुल चांस मत लेना। इनकी सही होने की, मैं पिछले अपने एक्सपीरियंस के बेसिस पे बच्चों के साथ लगातार पेपर की टेस्टिंग करते हुए हमने एक चीज देखी कि इसमें बहुत लो प्रोबेबिलिटी होती है कि आपका पेपर ठीक हो। आपने क्या करना है कि बिल्कुल काम होके जाना है, सुबह आराम से अनुलोम विलोम करो, है ना, थोड़ा सा मेडिटेशन करो, ध्यान करके जाओ और शांत मन से जाओ। जब आप पेपर में भी बैठो पैनिक मत करो, वहां पर भी थोड़ा सा जो है शांत मन से लंबी सांस लेके अपने को रिलैक्स कर लो। ब्रेन बिल्कुल काम होना चाहिए ताकि सिली मिस्टेक्स को मिनिमाइज करो। पेपर के अंदर एक ही ऑब्जेक्टिव है कि जो आपने पढ़ लिया है वो कंसोलिडेटेड रहना चाहिए और गड़बड़ नहीं करनी है कि आते हुए क्वेश्चन, आपको हमेशा बहुत पछतावा होता है जब घर आते हैं और आते हुए क्वेश्चन गलत हुए होते हैं, तो वो गिल्ट में कभी मत जाओ कि एक एक दो दो क्वेश्चन की गलती आपकी नौकरी से आपको बाहर कर सकती है, राइट। तो ये गड़बड़ आप हमेशा लास्ट मोमेंट पैनिक पे करते हो। और दूसरा, कई बार कुछ बच्चों की आदत होती है पेपर जल्दी खत्म कर लिया, खत्म करके फिर चलो जरा पेज उल्टे, कोई क्वेश्चन और एक्स्ट्रा कर लें। इस चक्कर में वो हमेशा ऐसे क्वेश्चन जो उन्होंने पहले छोड़ दिए होते हैं, जो 10 से 15 की कैटेगरी में थे, जिनको काटा मारता कि आज इसको नहीं छू के जाएंगे, फिर उनको भी जबरदस्ती अटेम्प्ट करते हैं, ऐसे 2 4 5 क्वेश्चन और अटेम्प्ट कर लेते हैं, बाहर आके देखते हैं वो सारे गलत हो जाते हैं। ये गलती नहीं करना, पेपर जल्दी खत्म करके रिविजिट करते हुए जो क्वेश्चन में बहुत लीस्ट प्रोबेबिलिटी रखती है, जैसे 4 ऑप्शन होते हैं, ऐसे क्वेश्चन कौन से टच नहीं करने जिन क्वेश्चन में क्वेश्चन सही होने की संभावना 33% है, उन क्वेश्चन को कभी नहीं करना। 33 का मतलब है अगर आपको 4 में से 3 ऑप्शंस नहीं आते हैं, केवल ये पता है कि डी ऑप्शन इसमें नहीं होने वाला, ए बी सी में कुछ भी हो सकता है, that question is having 33% possibility, तो मींस इसके सही होने की संभावना बहुत कम है, मत करो इसको अटेम्प्ट। दूसरी बात, मैंने कई बार बोला है कि हमने पॉलिटी बहुत पढ़ी, पॉलिटी से बहुत प्यार है, पॉलिटी का सवाल वहां आया बिल्कुल नहीं आता, लेकिन इंट्यूशन कह रही है, कई बार ऐसा लगता है मेरी इंट्यूशन कह रही है सी होना चाहिए, या मेरा सेंस इंट्यूशन है, या मेरा लॉजिक कहता है, मत करो। ऐसे क्वेश्चन में गलत होने की संभावना हमेशा ज्यादा होती है, मत मार्क्स लूज करो, उस क्वेश्चन को छोड़ दो, अपने दिल को मना लो कि भाई ये नहीं आता है, कितना ही प्यार हो सब्जेक्ट से, मत टच करो, ऐसे क्वेश्चन को छोड़ के आना है, राइट। तो दो क्वेश्चन को आइडेंटिफाई कर लो जिनको आपने छूना नहीं है, जिसमें 33% पॉसिबिलिटी है, जिसमें 0% पॉसिबिलिटी है, राइट। ऐसे क्वेश्चन को बिल्कुल रूल आउट कर दो और 10 से 15 क्वेश्चन पहले ही सोच के जाओ पेपर से पहले, यार 15 क्वेश्चन मैंने ऐसे मार्क करने जिनको टच भी नहीं करना है, 15-20 क्वेश्चन आइडेंटिफाई कर लो।
रेस्ट ऑफ द क्वेश्चन में प्ले करो। हमेशा फर्स्ट शॉट में उन क्वेश्चंस को करो, क्योंकि स्पीड का भी गेम है, 200 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने, फर्स्ट शॉट में उन क्वेश्चन को करो जो इमीडिएटली आपको आते हैं, जैसे ही पेपर मिलता है। और हमेशा एक चीज याद रखो, पेपर मिलते ही जो है स्टार्ट नहीं कर देना है कि चलो जी A B C D mark करना शुरू करें, कभी मत करो। हमेशा पेपर मिलके पाँच मिनट लगाओ, कोई फर्क नहीं पड़ता, मैथ्स रीजनिंग इतनी तो ज्यादा आती नहीं है, पेपर अटेम्प्ट हो जाएगा। पाँच मिनट लगाओ ये आइडेंटिफाई करने के लिए कि पेपर का स्तर क्या है। हमेशा अच्छी सी रीडिंग करो, राइट। और उसी रीडिंग में आपने इन क्वेश्चंस को आइडेंटिफाई करना है जिनको रिविजिट करने की भी जरूरत नहीं है, जो पता ही है यार ये तो नहीं हो पाएँगे, उनको काटा मार दो प्रॉपर, राइट। दूसरी बात, अब जो बाकी हो सकते हैं जो हंड्रेड परसेंट श्योर है, इमीडिएटली करो। एक गलती जो मैंने देखा है कि बच्चे बहुत कॉमन करते हैं और बाद में पछतावा करते हैं, दस क्वेश्चन करेंगे फिर ओ एम आर में मार्क करने लग जाएँगे एक एक करके, है ना। और कई बार बच्चे क्या करते हैं, सौ क्वेश्चन के बाद मार्क करना शुरू करते हैं और एक गलती अगर कर ली सौ के सौ क्वेश्चन गलत होंगे। हमेशा क्या करो, क्वेश्चन अटेम्प्ट करो, इमीडिएटली मार्क करो, क्योंकि जब ज्यादा क्वेश्चन होते हैं वहां पे इस तरह की गलती होने की संभावना ज्यादा है। अगर गलत होगा भी तो एक ही ऑप्शन गलत होगा। हर क्वेश्चन के करस्पॉन्डिंग इमीडिएटली मार्किंग करो। ऐसी गलती करते हुए बच्चे बहुत मार्क्स लूज करते हैं और ये बहुत कॉमन है क्योंकि दो सौ क्वेश्चन में ऐसी गलती होने की संभावना ज्यादा है। छोटी सी वो ओएमआर होती है, स्पेस नहीं होता। तो इस चीज का ध्यान रखो कि हर क्वेश्चन के करस्पॉन्डिंग आपने इमीडिएटली मार्क करना है। एक और फायदा होता है, जब आप इमीडिएटली मार्क करते हो तो थोड़ा सा दो चार सेकंड और लगे होते हैं तो आपका ब्रेन इतनी देर में रिलैक्स हो जाता है, नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए तैयार हो जाते हो। तो इस तरीके से मार्किंग करते जाओ। आसान पेपर आता है, निश्चिंत रहो, राइट। और इस तरीके से दो ही प्रकार के क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है, जिसको लेके आप हंड्रेड प्रतिशत श्योर हो और जिसको लेके पचास प्रतिशत श्योर हो। इस चीज का ध्यान रखना है, राइट। इसमें गड़बड़ नहीं होनी चाहिए, ठीक है। कॉम्पिटिटिव पेपर है, बहुत सारा कंपटीशन है, सारे एचएस वाले, अलाइड वाले, सेक्रेटरीट वाले, पटवारी, सब इंस्पेक्टर, सारे बच्चे देंगे इस पेपर को, तो अच्छी खासी मात्रा में लोग होंगे। सीट ज्यादा है लेकिन कंपटीशन भी ज्यादा है, पेपर आसान आता है, कट ऑफ will increase. ऐसे टाइम पे हम सिली मिस्टेक नहीं करना अफोर्ड कर सकते कि आपको आता भी है और उस दिन गड़बड़ कराए, पूरी एक दो साल की मेहनत मिट्टी हो जाती है, राइट। तो सिली मिस्टेक है जो ये सेशन लेने का ऑब्जेक्टिव है, ये नहीं है कि आपकी कोई नॉलेज ऐड हो जाएगी, ये है कि आप सेम नॉलेज से दो चार पांच क्वेश्चन में जो सिली मिस्टेक करके अपने ढाई तीन चार नंबर गंवाने वाले थे, उनको मैं बचाने की कोशिश कर रहा हूं कि आपने इमीडिएटली जो क्वेश्चन किया है इमीडिएटली ओएमआर में मार्क करो और उन क्वेश्चन को आइडेंटिफाई कर लो जो आपके गलत होने की संभावनाएं ज्यादा रखते हैं। इस तरीके से जाओ और पढ़ना छोड़ दो। तीन मोटी मोटी जो हम यहाँ निर्देश देंगे, बिल्कुल नहीं पढ़ना। अब जो है शाम को रिलैक्स करो, अच्छा खाना खाओ, टाइम से सो जाओ, राइट। ईजी रखो, घर वालों से बात करो, वॉक करो, मॉर्निंग इवनिंग वॉक करो, ठीक है। इस चीज करके और अपने सेंटर पे टाइम से पहुंचो। लास्ट मोमेंट में पहुंच के पैनिक करना है ना, एकदम से हाफते हुए रूम में पहुंचना, ब्रेन वहीं पे ही जो है आपका सेंस खराब हो जाता है और वहीं से ही आपका पेपर खराब होना शुरू हो जाता है। तो जब आप मॉर्निंग से डिले करना शुरू करते हो, वहां से पेपर पे इंपैक्ट आना भी दिखेगा, क्योंकि आप उस फ्रेम ऑफ माइंड में ही नहीं रहोगे, पीस और काम नहीं रहोगे, एंजाइटी में रहोगे, जल्दबाजी में रहोगे, फिर वही जल्दबाजी आधे पौने घंटा उतरने में लगती है, तब तक पेपर खराब कर चुके होगे, राइट। तो ये छोटी छोटी बातों का ध्यान रखना है। उसके अलावा कल हम एक बार आंसर की को डिस्कस करेंगे आपकी, राइट। आप पेपर देके आइए, हम अच्छे से आंसर की डिस्कस करेंगे और देखेंगे कि पेपर का स्तर क्या है। कल मैं एक बार और सेशन लेके आपको कट ऑफ ब्रीफ कर दूंगा। मेरा मोटा आइडिया मैंने आपको बताई दिया, पचहत्तर प्लस माइनस दो तीन हो सकता है। कल एक बार पेपर के बाद फिर इस पर चर्चा कर लेंगे, तो देखते हैं कि किस प्रकार से पेपर के अंदर कट ऑफ रहने वाली है, राइट। चलिए जी, thanks a lot.